तो यह हैं हमारे कुछ प्रीविएस रिकॉर्डेट लेक्चर्स में से कुछ शॉर्ट क्लिप तो आए आज की वीडियो देखते हैं आप सब की सलामती हो अपना मुकदमा लेकर तो रोती वी आई तो काजी जो थे रहाबाए या काजी उनका दिल ना पसीज गया उन्होंने उस औरत को का नहीं मैं ना जरूर तेरे लिए कुछ करता हूँ तो उन्होंने ना दूसरे उस औरत का जो मुकदमा था ना वो दूसरे काजी को परना का यार औरत परेशानी में है तो इसका मुकदमा हैंडल कर ले तो उसने हैरानी से पूछा उसने का जनाब आप खुद यही हैं आप खुद क्यों नहीं हैंडल करते हैं उन्हें का मैं इससे ना रिश्वत ले चुका हूँ मैं इसका मुकदमा हैंडल नहीं कर सकता हूँ उन्हें का रिश्वत ले चुका हूँ इसने ना मुझे अपने आंसों की रिश्वत दे रही हैं तो इस बात से आप अंताजा लगाएं कि वो किस लेवल पर जा के चीज़ों को सोचते है आंसों की भी रिश्वत होती है और होती है यह जब हम अक्सर कोई बात सुनते हैं न तो नॉर्मली किसी एक पार्टी के रैफरेंस में हमारे अंदर ना एक सिंपथी के जजबात पैदा होती है काजी के अंदर अगर सिंपथी के जजबात पैदा हो जाते है ना तो काजी डिस्कॉलिफाई हो जाता है नॉर्मली अगर फैमिली कोई केस होता है तो family में अकसर लोगों की sympathies औरतों के साथ होती है पर आप as a judge जो है वो religious court मेंसे disqualify हो जाते हैं अगर आपकी sympathies किसी एक party के साथ हो जाती है so मतादत बार मैं ये बात आप लोगों को बता चुका हूँ कि for a judge both parties are मुजरिम for a judge both parties are innocent until proven otherwise so जब भी आपके सामने को पार्टी आती है तो आपने neutral बनके उनकी judgment देनी होती है और अगर आप आप मेंसे बेश्टर जो है वो Jewish literature से मिशना तालमूद और इससे बार बार इनके नाम आते हैं आप मेंसे बहुत सार उने इनके से कुछ ना कुछ पढ़ा जरूर है आपने एक चीज़ नोट की होगी कि आपको मुतादत बार यह मिलेगा वाय दियान अ वेरी गूड जाज अफ दे करेक्टर्स किस तरह से वो जो है वो इतनी अच्छे तरह से लोगों का जो है ना वो अनालिसिस कर लेते हैं उनके की परस्ट्राइटी का पोस्टमाटम कर लेते हैं उनके पास ऐसा है क्या मुझे अक्सर लोग आके पूछ लें मैं आपको यह बता रहा हूँ कि यह जो हमारा पारशा का साइकल चाल रहा है इसके अंदर जो अब हमारे सामने तीन पारशा आए है ठीक है पारशा कोरा पारशा बलाक ठीक है जी और यह तीसरा आया है पारशा पे नहीं है तीन तो यह हैं चलें जो बाजी ने पूछे हैं दो ढूंड लीजेगा तो आप इन तीन जो तौरा के हिस्से हैं इन तीनों में आपको तीन डिफरेंट करेक्टर्स जो है रहा इंडिडिउस किये गए और फर वाट रीजन यह आप लोगों को इंटिडिउस किये गए है क्यों यह आप लोगों इनके बारे में इस तरह से बताया गया है इतनी डिटेल से बताया गया क्योंकि मैं आपको यह बता रहा हूं कि आपकी जिंदगी के अंदर आपके सामने जो है वो कौरा, बलाक, फिनेहास, इन जैसे लोग आते हैं हमें सिरुख, जो है ना, हम, हमारी नकामी यह जो है, कि हम जो है ना, बलॉक्स जोड़ के तो हम एक चेंड नहीं बना सकते हमारे अंदर यह अभिलिटी नहीं है हमारे अंदर इतना experience नहीं है कि हम लोगों के character को ना तौरा के साथ analyze करके तो उसको ना उसके बारे को judgment कर सके और इसलिए अक्सर हम अपने relationships में और लोगों के साथ मिलने में हम लोगों के आई आपको ये बताता हूं बता रहा हूं कि एक आदमी कितना भी अच्छा क्यों ना बन जाए वो आपको सारी जगा से जो जो एना दोकानी दे सकता ठीक है न वो एक बात अक्सर वो नील भाई मुझे बताते होते तो मैं बताते हैं तो विया थे जो आदे हूं ना बताते हैं और आपको यह अंदाजा हो जाएगा बंदे के जो काम होते है ना उससे बंदे के क्रैक्टर का अंदाजा हो जाता है यह सारी बाते मैं आपको क्यों कह रहा हूँ क्योंकि यह तीन पार्शा है ना यह बहुत खुब्सूरत है परस्नैलिटी जैज्जमेंट के लिए जी शलोम शलोम मैं तौरा सीखना चाहता हूँ आपको चार दिन में बंदे का पता रख जागा को बंदा तौरा सीखने में जो है उसके लिए कितना संजीद है आपको बंदे के घर में उसके करैक्टर से अंदादा जागा के बंदा तौरा सीखने के लिए कितना संजीद है बलकि इन ने इन तीन पारशाज में जो यह तीन करैक्टर हैं यह तो इंट्रडूस हुए हैं इनके साथ कुछ और भी करेक्टर्स इंट्रिड्यूश हो गए मसलन एक करेक्टर था जिम्री का जैसे वो जिसके बारे हम पिछली दफा बात कर चुके हैं आपको बड़े करेक्टर आपके सामने इस किसम के आएंगे अब जिम्री जो है उसका प्रॉब्लम क्या था वो बकाइदा सरदाम था शिमाउन के कबीले का था और वो पबलिक लिए जो है वो लीडर्शिप के और खुदा के कानूं के अगेंस चला गए अवाज आरी मेरी जी भाई जी भाई आरी है जी भाई आ गे है जी भाई जी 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 भाई आरी है उसने जा के एक मदियानी ओर्ट को जो है ना वो उसने उसे नकाख शिकादी कर लिया है और आपकी जन्दगी मैं ऐसे क्रेक्ट राएंगे लिए आप जिन्दगी में कोई काम करते रहे है फर्ज करें आप जो है ना जिन्दगी में अलकोहल का इस्तमाल करते रहे हैं आपकी जिन्दगी में जो है वो एक हिसा रहा है अब आप उसे ताइब होके आपने कनारा कशी कर लिए अब आप लोगों को ये तलकीन कर रहे हैं कि भाई ऐसा मत करो लेकिन आप याद रखियेगा कि आपकी जिन्दगी में कोई नगोई करेक्टर आएगा जो कि आपको पब्लिकली और आपको जो है ना मेभी इन सीखरीट ली मेभी पब्लिकली वो आपको आके ये कह अबला है तुस 여자 चुनाब ठीके असी करिये ते गलते उस दिन आपने ये याद करना है कि ये करेक्टर जो है न ये पहले भी तारीख में आ चुका है और ये इस करेक्टर का एंड क्या होगा उसका भी आपको आइडिया हो जाएगा बहुत सारे लोग आपकी फैमिली में जोटके आपको कहा सकते हैं तो कीता से, और ठीक नहीं सी मैं तो ताइब हो गया लोग जो बैनने तो किया मुझे तो चले मुझे इल्म नहीं था या मिज़े अब तो मुझे इल्म है न, अब तो मैं आपको ये बता रहूँ न कि ये बात घलत है हमारे यह आने एक बड़ी बात मिशूर है नौस्टा चुए खा के बिली हाजी को चली अक्सर हम लोग कोट करते हैं हमारे माशने में बड़ी कॉमन है चली तो सही ना एक दफ़ा उसको दराग तो वहा ना कि मैंने गलत कर लिया तो आपके सामने बहुत सारे करेक्टर्स ऐसे हैंगे उस दिन आपको याद आएगा के तोरा के अंदर एक करेक्टर जिम्री भी इंटर्डूस हुआ था जिसने एक्जैक्ली यही काम करने की कोशिश की थी और इस तरह के करेक्टर्स का क्या अंजाम हुआ यह हम पीछे देख चुके हैं अब जो है इसके बाद एक और करेक्टर इंटर्डूस हुआ है अब नॉर्मली ऐसे करेक्टर्स जो है ना यह हमारे माशरे में पसांद नहीं किये जाते हैं हमारे माशरे में हमेशा मक्खन लगाने वाले लोग खुशामदी लोग ठीक है ना दूसरे की गलत तारीफ करने वाले लोग प्रेज करने वाले लोग कि यह बहुत इन होते हैं वैसे किसी भी माशरे में इन होते हैं सिर्फ हमारे माशरे की बात नहीं है कहीं भी यह जो है ना इनका जादू चलता है अब एक और करेक्टर इंटर्डूस हुआ है और वो है जनाब फनिहास अब जनाब फनिहास जो हैं उनको इस बात से गुसा आ गया है ठीक है उनका गुसा जो है मतब सारे बंद तोड़ के निकबह गया है कि यार इतनी इतनी मतब क्या इसको कहना चाहिए कि यार ऐसी बात तो मीजी मतब ऐसी बगावत और उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने ये सारी कहानी आपको पता है उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने नहसा पकड़ा और उन्होंने जाके न उन दोनों को छेद दिया और मज़े की बात देखें कि दो करेक्टर्स अब इंट्रिड्यूस हुए दोनों के बारे मैंने आपको यह बताया अब तीसरे ना एक मतब लार्जर फॉर्मिट के अंदर करेक्टर्स इंट्रिड्यूस होंगे अब वो यह है कि लोग इस सारे एक्शन्स है जनाब फिनिहा से खफा होगे मज़े की बात यह और अब लोग यह कह रहे है कि भई इसका कोई हक नहीं था कि यह जो है ना जिम्री और कजबी को मारता और बात वही है कि भई पीछे से तो तुम भी यही करते रहे तुम वो करते रहे हो फलां करते रहे हो यह करते रहे हो वो करते रहे हो भी तेरा कोई काम नहीं था उनको मार रहा तूने क्यों मारा है और आज भी यह यह करेक्टर जो है वो हमारी सोसाइटी के और हमारे सोशल स्ट्रक्चर की बड़ी परफेक्टली अकासी करते हैं हमें आज भी सच बोलने माला बंदा नहीं पसंद गालेबन ये कोट जो है मेरी बड़ी फेवरिट है नॉर्मली अमैनुवल कांट के नाम से मशूर हुई भी है लेकिन मैंने जब इस पर तहकी की थी तो मुझे ये वता लगा कि ये कोट अमैनुवल कांट की नहीं है लेकिन फिलहाल चुक्छे आदे जहान में अमैनुवल कांट के नाम से मशूर है आप इसको ऐसे समझ ले और इसको आप इसको आप पीपल लाफ अगर लोग साच से मरते हैं ना तो उनको मरने दो हम लोग साच सुनना पसांद नहीं करते हैं ओवरॉल और हमारे हमारी सुसाइटी का सबसे जो एक बुरा बंदा होता है ना वो वो होता जो सच बो होता है यह कहना वो हमेशा ही पत्थर खाता है जनाब फिनिहास ने भी जो उन्होंने किया वो हमें पता है लेकिन उसका रिजल्ट क्या हुआ लोग फिर जो है ना उठके आगे एक बात जनाब फिनिहास के बारे में मैं जरूर आपको मज़े की बताना चाहूंगा इसके उपर डिसकेशन हम जरूर किसी वक्त में अपनी वोईस चैट में करेंगे इस यहां पर नहीं बेशक जनाब फिनिहास जो है वो जनाब हरून जो है वो उनके दादा थे लेकिन में भी आप लोगों में से कई लोगों को ये बात पता हो कई को ना पता हो फिर भी जनाब फिनेहास जो थे बेशक जनाब हरून उनके दादा थे लेकिन जनाब फिनेहास काहिन नहीं थे क्योंकि जब खुदावन ने जनाब हरून को ये का थाना के हरुन और उनके बेटे जो Aina वो कहानक करेंगे तो यह माना जाता है कि उस वक्त उनके मसा होने के बाद से जो उनकी उलाद थी न वो काहन हूगी और जनाब फिन्यास जो है न वो उससे कहीं पहले पैदा हो चुके हुए थे जनाब फेनेहास जो है ना वो उस लिस्ट में नहीं आते थे लिस्ट में कौन आता था जनाब हारून जनाब नदब अभी हो जनाब अलिवियाजार और जनाब इत्माट और इसके बाद जब उनकी जो उलाद होगी उनके काहिन के मरत्बा पर फाइज होने के बाद वो जो है काहनों में सामल होगी सो साच बोलने वाले को हमेशा आशम होट डिफेंड करते है क्यूँके साच जो ए ना लिखा है तेरे कलाम का कुलासा सच चाही है तो हाशिम जो हैं उन्हों hospitals उन्होंने खुमप फिन्हाश को डिफैंड किया और उन्होंने रवीनुमोश को ये कहा ये क्योंके इन्होंने उसको अपोस्ड ने रुनी ormatan किया और उनको सजा मिली और ये सिर्फ ये फिनेहास की वज़ा से है जिसने मेरे कहर को जो है ना वो बनी सराइल के ओपर से टाला तो हाशिम जो है उन्होंने जनाब फिनेहास बिन एलियजर बिन हरूम जो है उनको ये रिवार्ड दिया है जो उन्होंने हाशिम के लिए किया था कि उन्होंने उनको वो अन्ब्रेकबल प्रोमिस और मतब बरिच शलूम जो है उनके साथ किया और जो है जनाब फिनेहास जो हैं उनको बाइस बाइस पेशल ओर ओडर उफ हाशिम की बिकेम अकोहन सो इसको जो तो जिनोंने तौरा को पढ़ा है उन्होंने संजीदगी से इसको इस पे गवर किया उनको ये पदा है कि ये मरतबा छोटा नहीं है ये क्या मरतबा है so जो बात मैं आप सुप करना चाहता था वो यह है कि उनके बारे में एक और बात जो है ना यह बात मशूर है कि वाज दे प्रीस्ट अफ वार और प्रीस्ट अफ वार के उपर यहां पर नहीं पर हम किसी वक्त में अपने ग्रूप में जब हम चैट करते हैं तो उस पे हम जरूर बात करेंगे गौरी साब जो है वो होंगे वो आपको बड़ा मज़े का इस पे इस पी बातें बताएंगे तो इस सारे सेनेरियों में जो है जिमरी मारा गया और जनाब फिनेहास के अगेंस लोग होगे क्योंके उन्होंने सच का साथ दिया लेकिन हाशिम जन्हों है वो जनाब फिनेहास के साथ हुए और उन्होंने जनाब फिनेहास के साथ वसुला का एहद किया और जो हैना उनको उस एहद में शामल किया जो के उनके लिए, मतलब उनका लिए बहुत बड़ा एक रुटबा था उनके लिए, मर्तबा था उनका, वो दिया उनको तो बरहल इसके बाद जो है, बनी इसराइल की दुबारा से रीकाउंटिंग, जो है ना, आखरी दफ़ा उनकी स्टार्ट हुई तो हाशिम ने हुकम दिया कि भी इनको गिनों 20 साल और इनसे उपर, जो है ना, ये क्यों, मतलब इनको गिनना चाहिए, तो हाशिम को तो गिनती की जुरूरत नहीं, इस वेरी क्लियर, पहले भी हम पिछले हिस्टों में ये देख चुके हैं कि गिनती करने का मतलब, कई मतलब होते हैं, उनमें से एक मतलब तो जो है, वो आपकी जो मिलिटरी स्ट्रेंथ है, उसको जानना होता है, और मिलिटरी स्ट्रेंथ हासिम ने जाननी नहीं है, आपके पास जो डेटा है ना, वो मौजूद होना चाहिए, जो कौम के लीडर्स हैं, उनको पता होना चाहिए, कि ह importance of data जो information होती है यह बड़ी important होती है सो बारहाल हाशिम कोई चीज की जुद्ध नहीं है लेकिन कौम के leaders और बाकी लोगों को कौम के historians जो हैं कौम के जो बाकी लोग हैं उनके लिए इस data की जो है न बड़ी importance है थाकि उनको पता लगे कि हमारी military strength क्या है ठीक है न और हमने किस हिसाब से कहां कहां पर लोगों को कहां कहां रखना है so they need to know और एक और reason है जो हम पिछे दफ़ा भी जो है पिछले हिस्सों में सुन चुके हैं वो यह है कि जब भी आप किस चीज को गिनते हैं न यह आपका की का प्यार चीज को आप ते लिए उसका लव शो करता है so in in terms of Hashim it's his love that he counts them in terms of people it's the information they need to know तरा कि उनको पता हो के भी काँ में कहां कहां पर कितने लोग अच्छा और एट इस पॉइंट इसका एक और लिजन यह है कि जो कमांड जो है जैसा कि आपको पता है कि कमांड जो है वो बजर्ग मुसा से बजर्ग यहोशुआ की तरफ जो है वो ट्रांसफर होनी है तो उनको यह पता होना चाहिए कि भी पीछे कौन से लोग लेके निकले थे कौन कौन जो है वो रस्ते में नहीं रहा है और किन को लेकर जो है ना अब वो मैं यर्दन के पार जो है ना जाने वाला हूँ तो उनको यह पता होना चाहिए ले और उनके लोग और उनके सरदार वो मेंचिन किये गए है और यहां पर जो है ना एक बड़ी मज़े की बात है कि वहां जब आप नाम पढ़ेंगे ना उर्दू वे भी कमोबेश उसी तरह से उसी अंदाज में इनको बियान किया गया जैसा कि इबरानी में बियान किया गय और यह ऐसी चीज़ है जो कि मैं भी आपको इस तरह से कनवेश नहीं कर सकता है अगर तो आपने अर्दू में पढ़ा है ओके ठीक है लेकिन अगर आपने इसको इबरानी में पढ़ा है तो फिर आप इसको जो है ना सही तरीके से इसको महसूस कर सकेंगे कि यह जो है ना हुआ किया है और रहवाज यह कहते हैं कि यूद और हे चुके खुदावन के नाम का हिसा है खुदावन ने यह जो है उनके नामों के साथ जो है शामिल किया इसको इसको ठीक अफिट अज़ बैज बैज अफ आउनर कि हर फैमिली के साथ खुदावन ने और जो है न यह चीज़ यह शो करती है कि इट इस हाशिम जो इनको जो है न वहां मिसर से निकाल के तो अब मुलके महुदा है और प्रामिस लैंड तक जो है वो लेके जा रहे हाँ सिर्फ एक नाम है जिसके साथ योध और हे जो है वो अडर नहीं हुआ और वो नाम है यमिना का और यमिना के नाम में जिसमें उसका दाएस नहीं की गई और जब आप ये पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको ये पता लगेगा कि विदिन दा काउंटिंग जो सबसे बड़ा ट्राइब था कोई गैस लगएगा आ सकता है किसका कौन सा होगा सबसे बड़ा ट्राइब सबसे बड़ा कबीला बनी इसराहिल का कौन सा था आफ्टर दे काउंटिंग दान यहुदा का दान दान इस दे सेकंड लारज़स्ट यहुदा हाँ जी यहुदा के विजम तकरीबं तरजास से जादा लोग थे सो जी अच्छा अब यह सारा सिल्सला जो है हब बाइ दे कमांड आफ आशियंगी हो जाता है और अब सूर्त अलिया है कि जो वो मुलक मुदा की जमीन है वो लोगों के दरमयान उनकी तक्सीम का सिल्सला है अब्यसली लोग है लोगों ने जाना है मुलक मुदा में अब जमीन भी तो उनको देनी है जमीन जो है उसके बारा हिस्से जो है ना वो किये गए हर हिस्सा जो है वो एक कबीले के लिए था यह हमें पता है तौरा में बताती है जितना कबीला था जितने कबीले का साइस था जिससे अब आपको पता लगेगा कि इतने लंबे चैप्टर की और इतने नामों को पढ़ने की क्या सिग्निपिकेंस है तो जितना बड़ा कबीला होगा उतना ज्यादा एरिया उसको मिलेगा तो ज्यादा बंदे हैं ज्यादा हिस्था है तो अब सूर्टे अलिया है कि अब हिस्था दिया कैसे जाएगा तो यह कहा जाता है जो मुफसरीन है रहबाइस है वो यह कहते है और तौरा सेज़ट कि बई चुके जमीन मुकदस है इसा होली लैंड तो इसका तरीका भी ऐसा होगा कि जिसके उपर ना किसी को इतरास ना हो इसे के उपर कोई argument ना हो कोई division ना हो सो तरीका यह रहे कि बही जमीन जो है वो through lottery या कुरे के जो है ना through जो है कबीलों में divide की जाएगी ता कि कोई तरास ना कर सके अच्छा अच्छा तो उन्होंने किया यह है कि कबीलों के नाम जो है वो parchment पर लिखके या उसका वो बना के और जो हिस्से हैं उनके वो बना के बारा कबीले बारा जमीन के हिस्से उन्होंने एक डबे के अंदर उसको जो है ना वो mix कर दिया और ये कहा जाता है कि जनाबे चुके खुदावन ने ये फरमाया था उनको के बई कौन जो है इस तक्सीम कारी का जो है उसके सुपरवीजन में होगी जनाबे अलियेजर जो थे जो कोहिन गदोल थे वो वहाँ पर वो वकाइदा अपने कोहिन गदोल के जो है न लिबास में खड़े थे और उनके पास उरीम और तुमीम मुझूद थे सो हर कबीले का जो सर्दार है वो आता था वो बकसे के अंदर हाट डालता था बकसे के अंदर से जो है न वो दो है निकालता था कौन सा कबीला और कौन सा जमीन का हिस्सा और ये कहा जाता है कि खुदावन ने ऐसा मुद्जा किया कि जौन साथ सरदार जिस कबीले का था उसने अपने ही कबीले का जो है ना वो पार्शमेंट निकाला और जो हिस्सा उसको खुदावन की तरफ से अलाट होना था उसी हिसे का जो मतलब जो जो जमीन के लाटमेंट के काध़ है नए वो ही अलाटमेंट के काध़ उसके हाथ में जो है नहीं वो आए So, सारे कभीजों को इसी इस तरीके से उनको जो है ना जमीनी की तक्सीम की गईzig सेवाए एक कभीले गे कौन सा? दारुब जी तो लावियों को अब अब ये सोच लें कि जो अरेजस राई लेना उसको बारा सूबों में डिवाइड कर दिया गया बारा सूबों में डिवाइड करने के बाद जो लावी हैं उनको करीबन अरतालीस शहर जो हैना वो मुक्तस कर दिये गए टूआउट दा रifullyच असराईल के और जो कबायल थे उन्होंने उनको अपने द्रमें में जो हैना वो जगा दी ताकि जो हैना वो बाकी कबीलों को बनी स्राईल में प्हाल कर बाकी कबीलों को लोगों को जो है वो तौरा की और हाशिम के कवानीं की और हाशिम के बारे बता सकें और उनको तालीम दे सकें सो हाशिम ने जो है वो लावीयों को जमीर अलॉट के उनकी लावी जो है उनको जमीर में से हिस्ता क्यों नहीं मिला Can everybody make a guess क्या वजा थी क्योंके खुदा उनकी खुद मिरास था बेशक बेशक पर इसकी रीजनिंग क्या थी वदा चाहता था कि वो खिद्बत करे रहूँ इग्जैटली वो इस चीजों में नहीं में जाता है मैं ये बदब बैक इंड देज भी बात है मैं कभी भी खुदा के किसी खादम के किसी भी जाब करने के खाक मैं नहीं रहा हूँ और उसकी रीजन ये है कि अगर अगर उनोंने जमीनी वारी सी और उनोंने हाली चलाने है ठीक है तो उनोंने हाश्म का काम कब करना है So हाश्म ने उनको जो काम दिया वू बाकिज छितने भी काम थे उन सबसे बड़ा काम था तो क्यों हाशिम ने ये कहा के मैं उनकी मिरास हूँ ये जब उनों ने कहा मैं उनकी मिरास हूँ तो हर कबीला जो है ना वो इपनी मरास के लिए काम कर रहा था ना अगर जिनके बाई जमीन थी लैंड्स थे वो जाके खेती बाड़ी कर रहों थे अपनी मरास को और अपनी उस उसमतब जो अपनी सोशल स्टरेंठ है अपनी जो financial strength है उसकी growth के लिए अपनी growth के लिए family growth के लिए whatsoever ये corporate सिलसला जो है growth होनी चाहिए ये होनी चाहिए what's होनी चाहिए जीडीपी होना चाहिए वो जो क्या यार वो कौन सी पर्पिटा income होनी चाहिए वो सारों के लिए वो बारा कवीले काम कर रहे है आशे ने उनको का मैं इनकी मिरास हूँ ये मेरे लिए गाम करेंगे so ताके लावी जो है उनके जेन के अंदर जो है ना इस किसम की attention ना हो so उनको परे जिसराइल के अंदर जो है ना in the terms of land उनको कोई मिरास नहीं और अच्छा coming back to the lottery अगर आप imagine करें के भई जब lottery में हर जो कबीले का सरदार है वो अपने नाम अपना ही कबीले का का परचा उठा रहा है इसके अगर आपको परवर्बिलिटी क्या है it's very low it's next to none कोई जाए और बारा के बारा सरदार जो है उन्होंने अपने अपने कबीलों के जो है ना वो लोटरियां निकाल ली है तो इसकी probability बिलकुल next to none है लेकिन फिर भी यह हुआ और क्यों हुआ यही वो उसका मोज़ा था लोटरी के उपर जिसको रैवाइस कहते हैं और यह हाशिम की तरफ से डिकलेड था so everybody new के बाई यह हाशिम की तरफ से मन्जूरी है जो जो हिसा मिला है जिसको ठीक है उस पर कनायत करो उस पर शुकर करो यह हाशिम की मर्जी है इसके ओपर कोई जो है ना और डिस्प्यूट नहीं करना और आप देख सकते हैं के लैंड की तक्सीम में जमीन की तक्सीम में जहाँ जिसमें नहीं हमारे इंडिया पाकिसान में कतलो गारत हो जाती है बड़े-बड़े और्ग्यूमेंट्स उनके हुए बड़ी-बड़ी कंप्लेंज हुई बहुत-बहुत जगों पे बनीसराईल ने मसले की है लेकिन लैंड की तक्सीन के उपर ऐसा कोई मसला ने उठा कि बहुत उसको वो दे दिया मुझे ये दे दिया उसको कॉर्लर प्लाइट दे दिया मुझे जो हैना शड़क के क्नारे दे दिया मेरे plot के साथ वो लगता है उसके plot के साथ वो लगता है ऐसा किसी किसम का कोई scene जो है ना वो नहीं हुआ अच्छा तो ये सारा सिलसला होने के बाद बारी आई के भी अब लाग्यों को भी गिना जाएगा तो जो है ना इसके बाद उनोंने जो लावी थे उनकी भी काउंटिंग की ताके पता होना चाहिए मगदिस के जो करता धरता हो है जो उसका इंतजाम संबाल दें उनको पता होना चाहिए जो पर मारी वर्कफोर्स के आए और इसके बाद एक बड़ा जो है न प्लासिकल वाकिया पेश आया और वो यह था कि भई हमें इंट्रोड़क्शन हुआ जी सलाफ अहाद की बेटियों के साथ हमारा इंट्रोड़क्शन होता है और उनके पास एक बड़ा सीरियस क्वेस्टिन है और क्वेस्टिन यह है कभी मेरा बाप जो है न वो अपने गुनाव में बयाबान में मरा हाँ और यह अगर आपको याद हो तो रिवायत यह कहती है कि सलाफ अहाद वो शक्स था जो सब्सके दिन लकडियां जो है न वो कठी काना था जिसकी जिमने जिमने न जिसके नतीजे में वो मारा गया था वो बाराल उन्हों ने यह कहा कि हमारा बाप मरा अगर उसका कोई बेटा होता तो हमारे अबास भी जो है ना रेजिस्राइल में जमीन का हिस्सा आता लेकिन चुक्छे आप मारे बाप का तो कोई बेटा ही नहीं है तो जो बेटियां थी वो यह जानना चाहा रही थी कि क्या हमें भी इस मुकद्द जमीन में से जो है कोई हिस्सा मिलेगा जो के हमारा बाप अगर जिन्दा होता तो उसको मिलता तो अगर आपको यह याद हो तो जो बनी इसराहिल का जो जो जुडिशल सिस्टम था जो उनका कोट सिस्टम था अगर किसी को आप में से याद हो तो वो इस तरह था जैसे दस हो गए उसके बद पचास हो गए सौ हो गए सो एंट सो एंट इट गोज ऑन अंटे लिच्रीज अगर कोट का सिस्टम इस तरह चलता था सो अगर कोई मसला होता था तो वो पहले लोर कोट से उपर कोट में बात आती थी तो ये बात मैंने सुनी थी कि सलाफ वहाद की जो बेटियां थी ना वो पहले लोर कोट के मैं गई थी और ने का जनाब हमें ये बात जो है मतलब जो हमारा जो हिस्सा है वो हमें मिलेगा अब लोर कोट के जो काजी थे वो इसको solve करने में नकाम रहे और ये होती होती ये बात इतनी important हो गई और इतनी बड़ी हो गई कि ये बात जो है वो रभीनू मोशे तक पहुंच लिए और interestingly आप लोग देखें कि रभीनू मोशे के पास भी इसका जवाब नहीं था ये वो judgment है ये वो कोट का फैसला है जिसके उपर हाशिम ने फैसला दिया यानि ये बात आप देखें जो मतलब highest of the कोट है ये बात वहाँ तक पहुंच गई है होती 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 रभीनू मोशे से बलके रहाबाइस तो ये तक कहते है कि ये उन बातों ऐसे थी जिन बातों का रवीनू मोशे को भी पता नहीं था और रवीनू मोशे से ये बात हाशिम ने छुपाई ताकि ये बात जो है न वो हाशिम खुड डेकलियर करें और उनकी declaration से ये बात law बन जाती है जब हाशिम डेकलियर करते हैं कोई बात तो इट बिकम्स द लौ सो हाशिम जो है उन्होंने मुशे को ये कहा के बई ये सलाफाहत की बेठी है ना इनको इनका हिसा दो और इसके साथ ही हाशिम ने रभीनु मुशे को वो कवानी इन भी बताए कि अगर कोई बंदा मर जाए तो उसकी जो वरासत है उसका क्या करना मैं आपको ज़्यादा इन डेप्स में नहीं जाएंगे लेकिन मैं आपको एक जेनरली सरसरी सा इसका परिस्टर्टिव दे देता हूँ कि अगर कोई शक्स जो है वो मर जाता है तो अगर उसका बाप जिन्दा है न तो उसकी जो मिरास है न वो उसके पास जाती है ठीक है न अगर उसका बाप जिन्दा नहीं है तो उसके भाईयों के पास जाती थी और अगर भाई जिन्दा नहीं है तो उसके रैलेटिव के पास जाती थी यह उस केस में है कि अगर कोई शक्स जो है बगार उलाद के मर जाए मतलब ना उसका बेटा है ना उसकी बेटी है So in term, कहने की बात यह है, कि अगर तो बेटा है, तो मिरास उसके बेटे के पस चली जाएगी, और अगर बेटा नहीं है और बेटिया है, तो मिरास उसके बेटे के पस चली जाएगी, तो अगर यह कोई भी केस नहीं है, तो मिरास उसके बाप के पस चली जाएगी, इसका बाप अगर जिन्दा है हाशेम ने रवीनु गोशे को सारे केस में इंस्ट्रक किया और उनको बताया कि अगर कोई ऐसा केस हो तो उस सिल्सिने में क्या किया जाए अच्छा यहां पर एक बड़ी एक इंट्रस्टिंग सा सेनारियो है जब रैवर्ज यह कहते हैं मुलफसरीन यह कहते हैं कि मैं जब हाशेम ने डिकलेर किया कि सलाफाद की बेटनों को उनका हिसा जो है दिया जाएगा तो रवीनु गोशे इस चीज़ पर थोड़े से ना अंदर से खुश थे कि अगर हाशेम ने उनका हिसा दिया ना तो हाशेम मुझे भी शायद जाने देंगे मैं भी रेज असराइल में जो है ना दाखिल हो जाओ और यह बात हम पिछले हिस्सों में जान चुके हैं अगर आपको वो जो है ना डाइंग विद अ किस का लुश दो आढ़ आई ंगया तो यह अरविनु मोशे की खाहिश थी वांटें वोटें राइंग फारदर दिया विद दिवाइन किस रूरह हाशेम सारी चीजाय जानते हैं हाशेम ने अन रूविनु मोशे को आपको तो पहाड़ पर चड़ग जा और वहां से जो है ना, वो सारे इसराइल को तू देख लेगा, और ये कहा जाता है कि रिवायतन ट्रिडिशन ये कहती है कि हाशिम ने रवीनु मोशे को वो विजन दिया था, वो विजन टू सी एरेज इसराइल, जब रवीनु मोशे ने वहां पर खड़े होके पूरे इसराइल को देखा है ना, तो वो ये तक कहते हैं, इस अ ट्रिडिशन, जो ट्रिडिशन है वो मैं आपको बता के जाओंगा कि इस अ ट्रिडिशन, कि वो ये तक कहते हैं कि रवीनु मोशे को वहां पर दबे खजाने तक नजर आ गए थे, क्योंके आट, that's the vision given by Hashem to him, to look at the beauty of the land, what Hashem has given to his people. So, बरुक Hashem, praise Hashem. इसके बाद जब आपार्शा में आने जाते हैं तो रवीनु मोशे के बाद जो है ना उनके सक्सेसर की बात होती है तो गॉल्बन मैं मुसा के साथ बात कर रहा था तो मैं मुसा को ये बता रहा था बेटा रवीनु मोशे जो है उनका ग्रेटस्ट गिफट ता तौरा से खाना तो रहीनु मोशे का जो सक्सेसर है वो कौन हो सकता है कौन सा बंदा जो है जिसमें क्या capability होगी जो रभीनु मोशे के बाद उनका success हो उसके अंदर जो है ना सबसे बड़ी ability ये होनी चाहिए कि वो लोगों को lead तो का रही सके हाँ जी वो लोगों को तौरा सिखा सके और आपको पता है ना कि कोई किसी को याद है तौरा में क्या लिखा हुआ है ये बकाइदा लिखा हुआ है इस इन दर टेक्स्ट नाम चैंज किया था जो जी तो बजर्ब मुशा निकल आके थे तो रभीनु में वो बजर्ब यश्वा चले जाजा जाजा थे लेकिन जर्ब यश्वा जो थे जा यश्वा जो थे यवास सो डिलिजेंट यवास सो डेडिकेटर तो रभीनु मुशे कि वो वहाँ पर सीखने के लिए इलावा हिलते नहीं थे और ये बात क्यों आपको बताई गयी है ताके आपको ये पता लगे कि रभीनु मुशे के सेक्सैसर के अंदर जो ना क्या अबिलिटी होनी चाहिए कि उनके बाद जो है ना वो कौनको लीड़ कर सकें तो ये अधर बजर्ब बिलिजेंग और इतना honor गिया है उन्होंने So एक और character introduce हुआ आपके सामने Character with dedication and honor मैं आज आपको यह बता रहा हूँ कोई बंदा आपको इस बात से फराड लगा सकता है मैं तौरा सीखना चाहता हूँ जिनाब हम भी कलाम से सीख रहे है हम भी कलाम से सीख रहे है लेकिन अपने काम से वह आपको फराड लगा सकता कोई अपनी जबान से कह के आपको दोका दे सकता है लेकिन अपने काम से आपको कभी दोका नहीं दे सकता उसके कामों से आपको पता लग जाएगा कि यह बंदा क्या है So बजग ये होशुआ जो है वेरी डेडिकेटेड मैन और रमीनु मोशे के साथ उनका प्यार मौबत वैसे ही बहुत जादा था और जो उनके सीखने की लगन थी वो भी कमाल थी इसी लिए ये चीज जो है न तौरा में आपको इंटर्डिूस की गी है ये तौरा में आपको विदिन देट टेक्स बताई गई है कि उस शक्त का क्या क्रेक्टर था सो हमारे सामने ये भी एक क्रेक्टर इंटर्डिूस हुआ और आपके सामने इस तरह के क्रेक्टर भी आएंगे और हमारी बदकिस्मत ही ये है कि हम लोग इंतहाई नकमे तरीन लोगों के लिए अपनी जिन्दगी के खुबसूरा तरीन लोग रिजेक्ट कर देते है क्योंकि वो नकमे तरीन लोग जो है न वो हमारा हमारी हमारी फैमिली होते है फैमिली और ये बात आपको क्यों इंटर्डियूस कराई गई है रभीनु मोशे क्यों अपनी उलाद भी थी रभीनु मोशे ने उनको लिडर्शित्यों नी दी बनी पूरे बने इसराई लेकिन हम अपने नकमे तरीन लोगों के लिए अपनी जिन्दगी में आने वाले खुबसूरत तरीन लोगों को रद कर देते हैं इसलिए क्योंके वो हमारी immediate family होते है तो तोरा जो है वो totally different family के concept पे operate करती है अगर आपको यह बात समझ आती है खजब होती है तो बहुत अच्छी बात है और नहीं अजब होती है तब भी बहुत अच्छी बात है सो बाराल leadership जो है उसका decision जो है न वो हो गया और यह समझा जाता है के रबीनु मोशे जो थे उन्होंने क्यों जनाब यहोशुमा को पॉइंट किया क्योंकि एक perspective तो यह है कि ऐसा इंसान होना चाहिए जो लोगों को understand करता हो उनको समझता हो उनके दुख तकलीव से वाकफ हो जैसा है आपको पता ही है जो बज़ूर यहोशुमा है वो शुरू सही उनके साथ थे और उन्होंने सारी चीज़ें सब चीज़ें अपनी आँखों से देखी है समझा है ऐसा लीटर भी होना चाहिए जो लोगों को जो है जन्ग में लीड कर सके मतब यह ना हो के जन्ग उना शुरू हो तो वो खुद दोड के जो है ना वो पिछले कमरे में जा के छुप जाए ठीक है और सबसे बड़ी क्वालिटी क्योंकि लीडर में उनी चाहिए थी वह यह कि वो सिदीग होना चाहिए यह बहुत बड़ी क्वालिटी है यह ना आम लोगों में होती है ना सस्ते लोगों में होती है सिदीग होना चाहिए यह भी माना जाता है समझा जाता है ट्रिडिशनली के रवीनु मोशे ने जो है वो बज़ूर्ग यह होशवा हमें का यह तौरा में लिखा है कि अपने रोब अपना रोब इसके अंदर ट्रास्फर कर तो रवीनु मोशे का रोब क्या था क्यों लोग उनसे डरते थे क्योंकि वो यह जानते थे कि यह शक्स जो है ना हाशिम इस से रूब रूब बात करते हैं जो यह कहता है वो हाशिम का कलाम होता है तो रवीनु मोशे का सक्सेसर होने के लिए यह जरूरी था कि जब भी जनाब यहोशवा लोगों से कलाम करें तो लोगों को यह पता हो कि जैसे मैं मुसा के साथ था वैसे तेरे भी साथ रहूँगा यह तो आप लोगों को पता भी है और इसी लिए जो है खाशिम ने जनाब यह रवीनु मोशे को यह कहा था कि जो है ना अपने हाथ इसके उपर राकर सो फाइनली जो है ना रवीनु मोशे ने जनाब यहोशवा को बजर्वे लियेजर कोह इनके सामने खड़ा किया और सब कॉव में के सामने ताके वो कौव जो है ना उनको अवे करे और कौव मुज़ how ना इनके पीशे चले और यह कहा जाता है कि कहा जाता है कि बजर्व यहोशवा का चहरा भी वैसे ही चमकता था जैसे जो है ना बजर्ग मुसा का चेहरा चमकता था लोगों के लिए जा किशी को फॉलो करना और इस्पेशली जब वो मतलब रबीनु मोशे जैसा बुलंद मरतबा इंसान हो उसके बाद किशी को फॉलो करना असान नहीं होता जो पुछ ना खुछ ऐसा जरूर हुआ है जिसकी वज़ा से जो है ना पूरी कौम जो है बजर्ग यहोश वा चुआ के पीछे वैसे ही चली जैसे रबीनु मोशे के पीछे चली बलके मैं आपको बताऊं मुझे कभी ये लगता है कि रभीनु वोशे के साथ तो ऐसा है ने जैसे बाप होता है गर में तो बाप के साथ बस्तियां भी कर लिए छेड़ खानी भी कर लिए तंग भी कर लिया खीक है लेकिन जिनाब ये खोशुआ के साथ कोई कुसका भी नहीं जागे क्या उनका जो है ना जो है ना एक उनका और स्पिरिच्वल प्रेशर होगा आवाम के उपर कोई बोला भी नहीं अच्छा इसके बाद तौरा जो है तब इस पार्चा के सिसे में वो हमें जो है ना तामीद आफरिंग्स के बारे में बताती है ताब बाजी आपको ये बता चुकी है कि जो डेली आफरिंग्स हैं उनको जो है ना तामीद कहा जाता था एक सुबा की होती थी और जो है ना एक शाम की हुआ करती थी तो इसके बारे में मेरा खाल है बाजी, हाँ, जो है, वो हमें बता चुकी है और जिस्ट टू गीब यू, मतलब रिफ्रेशर के, मतलब आप इमेजिन करें के आप मक्दिस्ट के अंदर खड़े हैं और जो है ना, सुबा, आपको पता है, सुबा की कुर्बानी जो है, वो अल्मोस्ट अभी अंधेरा होता था, जब उसकी प्रेपरेशन और सारे, जो है ना, लावी, जो कोहनीम है, और वो सारे रेडी हो जाते हैं या रॉबी, म्यूट ले ले, मिर ख़़ए दिम वाज आती, बार माई, आपका खुला है नहीं, मेरा बंद है अच्छा, तो किसकी आवाज आ रही है, किसका माई खुला है नहीं, डॉबी जी कही था, वो मैंने आफ किया था अच्छा, थेंक्यू भाईजी अच्छा, आप इमेजन करें कि आप जो है ना, मगदिस के अंदर है अच्छा, अच्छा, मेरी आवाज आ रही है ना, आप लोगों को चीक होगी, जी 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 आ रही है थेंक्यू, थेंक्यू आप सुबा, सुबा की कुर्बानी है तो मतलब आप जब महां मगदिस जाएंगे तो इस तिल डार्क सन्राइज से पहले, जो है ना, जो सुब के मतलब मौर्निंग आफरिंग्स हैं, उसकी तियारी होती थी सारे कोहनीन जो हैं, वो तियार हो जाते थे लावी जो हैं, वो अपने अपने प्लाटफॉर्म संभाद लेते थे उनके पास musical instruments होते थे, उसके बाद, जो है, लैंब जो है, उसको लेके आया जाता था, फिर शखीता, उसका खोन, जो है, वो मजबा के उपर लगाया जाता था, और जानवर के जो हिस्से हैं, उनको हिस्से करके, जो है, वो मजबा के उपर डाले जाते थे, और आपको होगा कि there are different types of offerings, मतलब जिसको हम अउर्दू में सोखतनी कुर्बानी क्याते हैं, खता की कुर्बानी, जुर्म, क्या, you can make a guess कि ये जो जो दो offerings थी, ये कौन सी कुर्बानी हुआ करती थी, खता और जुर्म नहीं हो सकती, ना, देखें, logical peace जोड़ा करें, खता और जुर्म तो नहीं हो सकती, हलो, ये बाज आ रही है सिर्भाई, सो मैं ये कह रहा हूँ के, देखें, सुबा, ये जो खुदावन के हजूर, कुर्बानिया, जो सुबा की और शान की है, ये अब खता और जुर्म तो नहीं हो सकती, तो आपके पास कुर्बानी है, सुखत नहीं कुर्बानी, बर्न्ट ओफरिंग, अच्छा, इसी का हिस्सा जो है ना, जो है, वो मिन्खा जो थी, जिसमें तेल और जो फ्लार है, आटा जो है, वो तेल और वो, वो भी जो है, आद के इंदर डाला जाए, वो काहिं जो थे, उनके हाट में वो पॉर्ट होता था, और वो मजबा के उपर ले जाते थे, और वो सारा जो है ना, आँग के अंदर, जो है ना, वो खाली कर देते थे, आफर नोन तमीद होती थी, जिस मतलब जिस पे शाम की कृर्वानी की तृयारी होती थी, वो एक्चिली मकदस के अंदर आखरी कृवानी होती थी, जो कृवानी contributes के बाद कुर्बानी नहीं होती थी, लेकिन एक दिन ऐसा साल में आता था जब आफ्टरनून तामीर जो थी, वो आखरी कुर्बानी नहीं होती थी वो कौन सा दिन हो सकता है? बोलो अच्छा, इजिए सब्सक्राइब जामन सब्सक्राइब तक delivery का है? अजि, पासJust अच्छा, अब इन कुर्बानी यों के साथ जो है ना वो वाइन लाइबेशन होती थी और जो वाइन थी वो भी, जो है ना उसका हिस्से बतार उसका हिस्सा कुर्बानी का हिस्सा वो पेश की जाती थी और काहिन जो है न जब उनको उसको लाते थे और वो मजबा के अंदर होल्स होते थे जिसके अंदर वो उसको डालते थे और यहां पर एक बड़ी बड़ी खुबसूरत सी चीज है कि जब वो ऐसा करते थे थे न तो काहिन जो थे न वो घिनर सिंगे बजाते थे और एक काहिन जो है ना वो मजबा के उपर खड़ा होता था जिसके हाथ में एक जंडा होता था जब वो काहिन को देखता था ना जिसके हाथ में वाइन होती थी तो वो फ्लैग को वेव करता था जब ये सिगनल लाग्यों को मिलता था ना वो गाना और वेजाना खुदामन की तारीफ में जो है न वो शुरू कर देते थे ठीक है और इसी मतलब इसी के साथ जो है न जो है जो कोहिनीन थे वो मक्दिस की जो है फ्रंट स्टैप्स के उपर वहां खड़े होना शुरू कर होते थे और उनका जो चेहरा था वो बने इसराइल की तरफ हुआ करता था और फिर जो है न वो अपने हाथ उठाते थे और फिर वहां पर बरका था कोहिन जो है न वो वो सुना करते थे अच्छा तो इसके उपर एक इमपॉर्टन चीज जो मक्दिस के अंदर ये कुर्बानिया हुआ करती थी और उसके लिए रिसोर्सिस चाहिए होते थे तो वो आपको जो है वो हाफ शेकल याद होगा जो वो कलेक्ट किया करते थे वो इन ही कामों में जो है न वो इस्तमाल हुआ करता था तो ये बात इंपॉर्टन क्यों है ताकि आपको ये पता लगे कि जनाब हर शक्स जो है उसका हिस्सा हुआ करता था उसके साह अंदर जितनी भी कौम पूरी कौम जो है उसका हिस्सा जो है उसके अंदर हुआ करता था और इसी जी है इन सारी बातों को लेका जो है आज भी आप देखते हैं कि कौम बने इसराइल जो है वो आज भी जो है जो है ना मकदस के बनने की उसके खड़ा हुने की दुआ करती है क्योंकि मुकदस जमीन में मुकदस जमीन की सबसे खुबसूरत तरीन और मुकदस तरीन जगा जो है ना वो मकदस है और उसी से हमें हाश्म की प्रेसिंस का जो है ना वो रहता है so 2000 सार से मक्दिस हमारे दरमयान मुझूद नहीं है और क्यों वो मतब्द लॉंग फॉरिट के जो मक्दिस है उसकी तामीर हो क्योंके मक्दिस जो है वो मुझूद होगा तो कुर्बानिया जो है न वो हो सकेंगी और इसी लिए आज तक ये कहते हैं के मक्दिस जो है न वो क्विकली और इन आर लाइफ टाइम खड़ा हो जाए और जब भी ये बात हो तो आप सबने कहना होता है आमी सुमामी हमारी जिन्दगी और हमारी हयात में जो है न हमें मक्दिस का मूँ दिखाए आमी सुमामी अमी सुमामी अमी सुमामी अमी सुमाइब जो है आमी सुमाइब लाइब आर लाइब साझ हो जो आमी सुमाइब लाइब लाइब। झाल झाल